नमस्कार दोस्तों, Fantasy Sports Professor के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे फैंटेसी टिप और best Dream11 combination for Euro 2020 game between France और जर्मनी, जो दोस्तों 16 जून को रात को साढ़े बारह बजे खेला जाएगा। दोस्तों बहुत ही तगड़ा गेम होने वाला है, दो हैवी वेट टीम, दो टीम जो फेवरेट्स है Euro 2020 जीतने के, उनके सामने ये मैच होगा। ग्रुप एफ में खेला जाएगा दोस्तों, दोनों ही टीम्स तगड़े फॉर्म में है। तो देखते हैं इस गेम की रिसेंट परफॉर्मेंस दोनों टीम्स का कैसा रहा है, एक्सपेक्टेड 11 क्या है, की प्लेयर्स कौन से होंगे और सजेस्टेड Dream11 team क्या होगी। एंड में दोस्तों हम आपको चार ग्रैंड लीग ऑप्शंस भी देते हैं जो आपको काफी हेल्प करेगा जब अपनी खुद की टीम बनाते हो तब। तो वीडियो में चालू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहते हैं जो है Fantasy Sports Professor ये पीएसएल सीजन सिर्फ फैंटेसी अखाड़ा पे ही खेलेगा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफी तगड़ा है, बहुत ज्यादा उनका उनका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट पॉलिसी है। चाहे दोस्तों अगर आप मेगा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं जो कि 3 लाख का है, जहाँ पे थर्टी नाइन रुपीज एंट्री फी है, उसमें आपको कंफर्म है कि आपको कुछ ना कुछ बोनसेस मिलेंगे ही मिलेंगे। तो दोस्तों हम एक, हम आपको सजेस्ट करेंगे कि इस सीजन पीएसएल वाला आप फैंटेसी अखाड़ा पे खेलिएगा, ट्राई करेगा आप, अगर आपको पसंद आया तो कंटिन्यू करेगा, नहीं करेगा तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि क्या इंप्रूवमेंट हो सकती है, ताकि दोस्तों हम आपके बेस्ट टू बेस्ट एक्सपीरियंस दे सके और आपको बेस्ट टू बेस्ट ऐप आपको बताए जिस पे आप खेल के अच्छा खासा जीत सके। तो दोस्तों अगर आप खेलते हैं तो इसमें कोड यूज करेगा विन FSP वाला। अब बढ़ते वीडियो में आगे। तो दोस्तों दोनों ही टीम्स का क्वालिफाइंग ग्रुप देखते हैं सबसे पहले। तो फ्रांस ग्रुप एच में थी, जहाँ पर उन्होंने 10 गेम खेली थी, उसमें से 8 गेम जीती थी, एक गेम ड्रॉ करी थी और एक गेम हार थी। काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था उनके अटैक ने, जहाँ पे 25 गोल स्कोर किए थे और उनके डिफेंस ने 6 गोल कंसीड करे थे। क्वालिफाइंग ग्रुप सी में थी जर्मनी, जहाँ पे उन्होंने 8 गेम खेली थी, 7 गेम जीती थी, एक भी गेम ड्रॉ नहीं करी थी, सिर्फ एक ही गेम हारे थी। काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था उनके अटैक ने भी 30 गोल स्कोर किए थे, उनके डिफेंस ने 7 गोल कंसीड करे थे। दोस्तों ग्रुप एफ में खेलने वाली है, जहां पे पोर्चुगल और हंगरी ये दो टीम्स भी खेलेगी। तो दोस्तों 3 बेस्ट टीम्स जो Euro 2020 के कंटेंडर से जीतने के, वो एक ही ग्रुप में, पोर्चुगल, फ्रांस और जर्मनी। तो दोस्तों ये ग्रुप काफी तगड़ा होने वाला है और हमने जर्मनी, फ्रांस, पोर्चुगल तीनों ही टीम्स के ऊपर डिटेल स्क्वाड Analysis का एक वीडियो भी बनाया है, जहाँ पे हम दोनों तीनों ही टीम्स के बारे में इन डेप्थ नॉलेज देते हैं, क्योंकि दोस्तों जब गेम्स होती है तब इन डेप्थ नॉलेज देना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए हमने पहले ही बनाया। और अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो हमने कमेंट सेक्शन में उसकी लिंक दी हुई है, तो फट से देख लीजिएगा वहां जाके, ताकि दोस्तों आपको और भी डिटेल में पता चल सके तीनों ही टीम्स की कैसी है स्क्वाड। साथ में दोस्तों वहाँ पे हमने आपको Tips भी दी है कि आपको कौन से प्लेयर्स कब लेने चाहिए, तो वो भी आपको काफ़ी हेल्प करेगा।
अब देखते हैं दोस्तों दोनों टीम्स का रिसेंट फॉर्म कैसा है। तो लास्ट पांच गेम में दोस्तों फ्रांस तो अनबीटन रही है, जहाँ पे उन्होंने बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस दिया, चार गेम जीती और एक ही गेम ड्रॉ करी। उनके अटैक ने दोस्तों बहुत ही उमदा खेला, लास्ट पांच गेम में दस गोल स्कोर किए और लास्ट गेम जो उन्होंने बल्गेरिया के सामने खेला था फ्रेंडली, तो तब उन्होंने बहुत ज़्यादा उमदा परफॉर्मेंस दिया था और गेम थ्री जीरो से जीत लिया था। जर्मनी की बात करें दोस्तों तो उनका भी काफ़ी तगड़ा फॉर्म रहा है। लास्ट पांच गेम में उन्होंने तीन गेम जीती है, एक गेम ड्रॉ करी और एक गेम हारी है। लास्ट फ्रेंडली ने दोस्तों उन्होंने लटविया को तबाह कर दिया था, बहुत ही ज़्यादा उमदा परफॉर्मेंस दिया था, सात गोल स्कोर करे थे, सिर्फ एक ही गोल कंसीड करे थे। उन्होंने दोस्तों ओवरऑल लास्ट पांच गेम में तेरह गोल स्कोर करे हैं। अब बात करते हैं की स्टार्ट की। तो दोस्तों लास्ट आठ यूरो गेम जो जर्मनी ने खेले उसमें से वो सात गेम में अनडिफिटेड रही है और दोस्तों उन आठ गेम में उन्होंने एटलीस्ट दो गोल तो स्कोर करे ही करे। तो दोस्तों अटैक वाइज जर्मनी का टीम बहुत ही ज्यादा उम्दा है। फ्रांस ने जब हेड टू हेड रिकॉर्ड में पार्टिसिपेट किया था जर्मनी के सामने तो काफी उम्दा परफॉर्मेंस दिया, जहाँ पे वो लास्ट पांच गेम में अनबीटन रही है। तो दोस्तों ये ट्रेंड शायद चेंज हो सकता है, जर्मनी शायद उम्दा परफॉर्मेंसेस दे, बट गिवन कि फ्रांस का स्क्वाड डेप्थ बहुत ज़्यादा उम्दा है, उनके पास हर एक पोजीशन पे खेलने के लिए एटलीस्ट दो प्लेयर्स रेडी ही रेडी है, तो थोड़ा सा अपर हैंड हम फ्रांस को देते हैं। बट एक्सपेक्ट करेगा दोस्तों ये बहुत ज़्यादा क्लोजली फॉट गेम होगा, कोई भी एक टीम विनर हो सकती है, गिवन दोनों टीम्स का रिसेंट फॉर्म बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है। तो यदि दोस्तों आपको ऐसे स्टार्ट Analysis मॉर्निंग टेस्ट रखते हैं मजा आता है तो हमारा TELEGRAM Channel जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दिया है। और अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आए, मजा आ रही है हमारी रिसर्च देखे तो वीडियो को जरूर लाइक करेगा, शेयर करेगा एंड हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक्सपेक्ट इलेवन की बात करें दोस्तों तो हमने दोनों टीम्स के टॉप प्लेयर्स को सिलेक्ट किया है इस गेम में, क्योंकि दोस्तों दोनों टीम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट गेम होगा। पहला गेम खेलेगी वो यूरो में और वो चाहेगी कि अपने पहला गेम जीत के ही टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी करे, इसलिए दोस्तों हमने भी इस हिसाब से हमारी expected playing eleven team select करी है। की प्लेयर्स की बात करें दोस्तों तो फ्रांस की साइड से ग्रीजमैन और mbappe, ये दो हमारे टॉप पिक है। ग्रीजमैन ने दोस्तों वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग का जो टूर्नामेंट हुआ था उन्होंने काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था, तीन गेम खेली थी जहाँ पे दो गोल स्कोर करे थे। यहाँ पे भी दोस्तों इंटरनेशनल फ्रेंडली जब हुआ था उन्होंने तभी भी काफी उमदा परफॉर्मेंस दिया था और दो गोल स्कोर करा था। mbappe ने दोस्तों वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में इतना उमदा परफॉर्मेंस नहीं दिया, बट इंटरनेशनल फ्रेंडली में तगड़ा खेले थे, ऑलरेडी उन्होंने भी दो गोल स्कोर करा है। जर्मनी की साइड से दोस्तों kroos, गुंडोगन और किमिच, ये तीन हमारे टॉप पिक है। दोस्तों गुंडोगन ने वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में दो गोल स्कोर करे थे, किमिच और kroos अभी दिख नहीं रहे स्कोर शीट पे, बट दोस्तों अगर उनका क्लब रिकॉर्ड की बात करें ये सीजन में तो दोनों ने काफी तगड़ा परफॉर्मेंसेस दिए हैं। सजेस्टेड Dream11 team की बात करें तो ग्रीजमैन, mbappe, ये दो हमारे टॉप पिक है। चाहे दोस्तों दोनों आपके अच्छे खासे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन में चूज हो सकते हैं if you are backing overall France. अगर दोस्तों आप बैक करते हो कि जर्मनी भी इस गेम में स्कोर करेगी, उनका परफॉर्मेंस देगी, तो आप एक जर्मनी के स्ट्राइकर को ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों उसके बारे में हमने जब हम इलेवेंथ प्लेयर आपका ऑप्शन आपको देंगे तब हमने आपको बताया, तो एंड तक बने रहेगा दोस्तों ताकि आपको वो चीज़ भी पता चल सके।
की बात करें दोस्तों तो क्रूज, गुंडागोन, कांटे और किमिच, ये चार हमारे टॉप पिक्स है। जहाँ दोस्तों कांटे के अलावा बाकी तीन प्लेयर्स क्रूज, गुंडागोन और किमिच को हमने हमारे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन में रखा है। दोस्तों ज्यादा प्लेयर्स हमने जर्मनी के मिडफील्ड में ज्यादा लोड किए, क्योंकि दोस्तों हम एक्सपेक्ट करते हैं मिडफील्ड में जो जर्मनी का स्ट्रेंथ है ना वो काफी ज्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू फ्रांस। इसलिए दोस्तों हमने अटैक कर फ्रांस के सिलेक्ट करे और मिडफील्ड में जर्मनी को बैक करा है। अब देखते हैं दोस्तों डिफेंस की। डिफेंस का बात करें दोस्तों तो हर्नांडेस, पवार्ड और गोसेंस, ये तीन हमारे टॉप डिफेंडर्स हैं और हमारे टॉप गोलकीपर है। दोस्तों हमने बजट लाइनअप रखा है डिफेंस में, एकदम ही बजट प्लेयर्स चूज करे हैं, क्योंकि हमें लगता है दोस्तों इस गेम में दोनों एटलीस्ट एक गोल तो स्कोर करेगी ही करेगी। ऐसे दोस्तों ज़्यादा इन्वेस्ट हमने मिडफील्ड और अटैक में किए। और दोस्तों हमने गोलकीपर नॉर को चूज किया जर्मनी के कीपर को, क्योंकि फ्रांस का अटैक बहुत ही ज़्यादा उमदा है, तो as compare to Germany France ज़्यादा शॉट्स ऑन टारगेट लेगी तो नॉर को ज़्यादा सेव करने के चांसेस आ सकते हैं। साथ में दोस्तों फ्रांस का डिफेंस भी तगड़ा है तो ब्रेक करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा as compare to Germany defence. इसलिए हमने दोस्तों अभी फाइव बाई फाइव के रेशो में एकदम बैलेंस टीम आपको दी है दस प्लेयर वाली। अभी हमारे पास टेन क्रेडिट्स लेफ्ट है। तो देखते हैं दोस्तों इलेवेंथ प्लेयर के लिए ऑप्शन जब हम आपको दे रहे हैं वो कौन से होंगे, क्योंकि दोस्तों ये आपको काफ़ी हेल्प करेगी जब अपनी ग्रैंड लीग टीम बनाते हो तब। साथ में जब आप हेड टू हेड या स्मॉल लीग में मल्टीपल टीम डालते हो उसमें भी काफ़ी हेल्प करेगा जब आप ये अपनी टीम बनाते हैं तब। तो दोस्तों फ्रांस की साइड से दो प्लेयर्स है, बेंजेमा और वरान। तो if you are going all out कि फ्रांस को ही अटैक में प्लेयर्स लेने चाहिए सिर्फ फ्रांस के, तो आप बेंजेमा को ट्राई कर सकते हैं। या अगर आप और थोड़ा बैक करते हो फ्रांस को क्लीन शीट रखने के लिए तो आप वरान को ट्राई कर सकते हैं in place of Germany defender. अगर आप जर्मनी को बैक करते हैं और अगर आपको लगता है कि दोनों ही टीम उनका परफॉर्मेंस देगी तो आप मुलर और havertz में से किसी एक प्लेयर को as a eleventh player try कर सकते हैं। दोनों ही दोस्तों क्लब लेवल पे काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था, इनफॉर्म प्लेयर्स है, तो आपको ये दोनों भी अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट्स देंगे। दोस्तों डिपेंडिंग आप कौन सी टीम के प्लेयर्स को कहाँ पे बैक करते हो अपनी इलेवेंथ प्लेयर चूज करेगा। और अगर आप चारों प्लेयर्स चूज करना चाहते हैं तो कोई भी कॉम्बिनेशन जो आपको नहीं लगता कि टीम में होने चाहिए, जो हमने अभी टीम दी उनको निकाल के ये चार प्लेयर्स को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों एवरीथिंग विल डिपेंड कि आपकी गट क्या कहती है, आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी। हमारी रिसर्च आप जब पढ़ते हैं बैक करते हुए अपनी जब टीम बनाते हैं तो उसमें काफ़ी हेल्प कर देगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप खुद की टीम बनाते हैं और जीतते हैं तो उसका मजा कुछ अलग ही होता है। और दोस्तों अगर आपको हमारी फाइनल टीम जाननी है, हमारे कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन जानने हैं, तो आपको हमारा TELEGRAM Channel ज्वाइन करना पड़ेगा जिसका नाम है Fantasy Sports Professor. उसके लिंक हमने दोस्तों डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दी है, जहाँ गेम स्टार्ट होने से दस से पंद्रह मिनट पहले आपको हमारी फाइनल टीम मिल जाएगी with our captaincy vice captaincy option. साथ में दोस्तों एक्सपर्ट Analysis भी देते हैं हम आपको, जो आपको लाइन अप आने के बाद अगर आप खुद की टीम बनाते हैं उसमें भी काफी हेल्प करेगा। और दोस्तों याद रखिए ये सब की सब चीज़ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, कोई भी हमारा प्राइम चैनल नहीं है।
तो फट से ज्वाइन कर दिया दोस्तों, बेनिफिट ही बेनिफिट है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अच्छी लगी हमारी रिसर्च, इस वीडियो को जरूर लाइक करेगा, शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा और हमारा TELEGRAM Channel ज्वाइन करना मत भूलेगा। और याद रखें दोस्तों, फैंटेसी स्पोर्ट एक फन एलिमेंट है, उसी की तरह ट्रीट करें रिस्पॉन्सिबल के लिए, अच्छे से के लिए, क्योंकि इसमें फाइनेंशियल रिस्क जरूर इन्वॉल्व होता है। तो अपनी कैपेबिलिटी ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट मत करेगा। जल्द मिल जाए किसी और क्रिकेट या फुटबॉल वीडियो। धन्यवाद।